साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर, जिसका नाम है Anmol Saakhiyan. आज फिर मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ। चलिए साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक रेलवे स्टेशन के बाहर सड़क के किनारे कटोरा लिए एक भिखारी लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए अपने कटोरे में पड़े सिक्कों को हिलाता रहता और साथ ही साथ ये गाना भी गाता जाता कि गरीबों की सुनो वो तुम्हारी सुनेगा, तुम एक पैसा दोगे वो दस लाख देगा, गरीबों की सुनो। कटोरे से पैदा हुई ध्वनि और उसके गीत को सुन आते जाते मुसाफिर उसके कटोरे में सिक्के डाल देते। साध संगत जी, सुना था उस भिखारी के पुरखे शहर के नामचीन लोगों में से एक थे। भिखारी की ऐसी हालत कैसे हुई, ये शायद अपने आप में एक अलग कहानी हो। आज भी हमेशा की तरह वो भिखारी कटोरे में पड़ी चिल्लर को हिलाते हुए गरीबों की सुनो वो तुम्हारी सुनेगा, ये वाला गीत गा रहा था। तभी एक व्यक्ति भिखारी के पास आकर एक पल के लिए रुक गया। उस व्यक्ति की नजर भिखारी के कटोरे पर थी। फिर उसने अपनी जेब में हाथ डालकर कुछ सौ सौ रुपए के नोट गिने। भिखारी उस व्यक्ति को इतने सारे नोट गिनता देख उसकी तरफ टकटकी बांधे देख रहा था कि शायद कोई एक छोटा सा नोट उसे भी मिल जाए। तभी उस व्यक्ति ने भिखारी को संबोधित करते हुए कहा कि अगर मैं तुम्हें एक हजार रुपये दूं तो क्या तुम मुझे अपना कटोरा दे सकते हो? साध संगत जी, भिखारी अभी सोच ही रहा था कि वो व्यक्ति बोला, अच्छा चलो मैं तुम्हें दो हजार देता हूँ। भिखारी ने हैरान होते हुए अपना कटोरा उस व्यक्ति की तरफ बढ़ा दिया और वो व्यक्ति कुछ सौ सौ रुपए के नोट उस भिखारी को थमा, उससे कटोरा लेकर अपनी बैग में डालकर तेज कदमों से स्टेशन की ओर बढ़ गया। इधर भिखारी भी अपना गीत बंद करके वहां से ये सोचकर अपने रास्ते हो लिया कि कहीं वो व्यक्ति अपना मन ना बदल ले और हाथ आया इतना पैसा हाथ से निकल ना जाए। और भिखारी ने इसी डर से फैसला किया कि अब वो इस स्टेशन पर कभी नहीं आएगा, कहीं और जाएगा। साध संगत जी, रास्ते भर भिखारी खुश हो रहा था ये सोचकर कि लोग हर रोज आकर सिक्के डालते थे, पर आज तो दो हजार में कटोरा, वो कटोरे का क्या करेगा। भिखारी यही सोच रहा था। उधर दो हजार में कटोरा खरीदने वाला व्यक्ति अब रेलगाड़ी में सवार हो चुका था। उसने धीरे से बैग की जिप खोलकर कटोरे को देखा और सोचा कि सब सुरक्षित है।
वो व्यक्ति पीछे छूटते नगर और स्टेशन को देख रहा था। उसने एक बार फिर से बैग में हाथ डालकर कटोरे का वजन भापने की कोशिश की और उस व्यक्ति ने सोचा कि कम से कम आधा किलो का तो होगा ही। उस व्यक्ति ने जीवन भर धातुओं का काम किया था। भिखारी के हाथ में वो कटोरा देखकर हैरान हो गया था, क्योंकि वो था सोने का कटोरा और लोग डाल रहे थे उसमें एक दो रुपए के सिक्के। साथ संगत जी, उस व्यक्ति की सुनार वाली आंख ने धूल में सने उस कटोरे को पहचान लिया था। ना भिखारी को उसकी कीमत पता थी और ना सिक्का डालने वालों को, पर वो तो जौहरी था, वो सुनार था। भिखारी दो हजार रुपए लेकर खुश था और जौहरी कटोरा पाकर। उसने लाखों की कीमत का कटोरा दो हजार में जो खरीद लिया था। साथ संगत जी, इसी तरह हम भी अपने अनमोल इंसानी जामे की उपयोगिता भूल बैठे हैं और उसे एक सामान्य कटोरे की भांति समझकर खटकाकर कोड़ियां इकट्ठी करने में लगी हैं। ये इंसानी जन्म हमें चौरासी लाख योनियों के बाद मिला है। हमें इसे ऐसे ही नहीं गंवाना। हर समय परमात्मा का नाम जप कर हमें अपना जीवन सफल बनाना है। सेवा, सिमरन और सत्संग करना है। साध संगत जी, अगर साखी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई साखी के साथ। तब तक के लिए Dhan nirankar ji.